Hey everyone, welcome back to Educational Hix. This is Prem Pandey. तो कैसे हो यार आप सब? I hope you all are fine और अच्छे से पढ़ाई चल रही होगी। Let me tell you, last दो तीन महीने बचे हैं भाई, पढ़ लो, उसके बाद तो ऐसे
कैसा लगा मेरा मजाक?
यही तो कहते हैं ना सब। जोक्स अपार्ट, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं यार? आज हम पढ़ने वाले हैं class 8 के Honeydew बुक का poem number 2, geography lesson, written by बहुत ही हैंडसम से poet Zulfikar Ghose. Let me tell you कि हमने ऑलरेडी class 8 english की Honeydew बुक से maximum chapters up to chapter number 8 upload कर दिया अपने चैनल पर। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चैप्टर वाइज लिंक पा सकते हो, वहां से जाओ और वीडियो को जरूर देखो। Class 8 Science से भी हमने up to chapter number 14 complete कर दिया है, चैप्टर नंबर 1 से चैप्टर नंबर 14 तक। उन वीडियोस को नहीं देखा है तो ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पे क्लिक करो या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको उन चैप्टर्स की भी लिंक मिल जाएगी। So let's start poem number 2। ये पर्टिकुलर Poem छूट गया था लास्ट ईयर पढ़ाते टाइम, तो मैं क्रॉस चेक कर रहा था प्लेलिस्ट को, तो मुझे लगा कि मुझे इस चैप्टर को आपको पढ़ाना चाहिए। So here I am back, geography lesson written by Zulfikar Ghose. Can you imagine what your city would look like if you saw it from 10,000 feet above the ground? क्या आपने कभी इमेजिन किया है, क्या आपने कभी सोचा है कि आपका शहर कैसा लगेगा जब आप अपने शहर को, जब आप अपने सिटी को 10,000 फीट की ऊंचाई से देखोगे तो आपका शहर कैसा लगेगा? क्या आपने कभी इमेजिन किया है? Neatly planned and perfect in proportion. आपको लगेगा कि आपका शहर बहुत सोच विचार कर डेवलप किया गया है, आपको लगेगा कि बहुत प्लानिंग करके आपके शहर को बसाया गया है। परफेक्ट इन प्रोपोर्शन, आपको लगेगा कि आपके शहर की जो हर चीजें हैं, हर बिल्डिंग है ना, वो परफेक्ट इन प्रोपोर्शन है, मतलब एक दूसरे की तुलना में एकदम सटीक है। जिनको जितना बड़ा और जितना छोटा होना चाहिए वो वैसे ही बसाए गए हैं। ये आपको कब पता चलेगा? जब आप 10,000 फीट की ऊंचाई पे जाओगे जमीन से, ठीक है। जब जमीन पे रहोगे तब आपको लगेगा कि सब उल्टा फुल्टा है, ठीक है। चलो, लाइक अ ज्योमेट्रिक डिजाइन, आप ऊपर से देखोगे तो आपकी सिटी आपको एक ज्योमेट्रिक डिजाइन की तरह दिखेगी। स्क्वायर्स होंगे जिसमें, जिसमें सर्कल्स होंगे। आपने मैप देखा है, बिल्कुल सेम ऐसे ही, इसी को कहते हैं ज्योमेट्रिक डिजाइन। जब आप 10,000 फीट की ऊंचाई से अपने शहर को देखोगे, आपका शहर आपको ज्योमेट्रिक डिजाइन की तरह दिखेगा, बिल्कुल ऐसे। It would strike you as something very different from what it actually is. अब जब आप देखोगे अपने शहर को इतने हाइट से, इतनी ऊंचाई से, तो आपको लगेगा ये तो बहुत ही अलग है जैसा मेरा शहर एक्चुअली में है, जैसा मेरा शहर सचमुच में है जब मैं अपने शहर के थिक में होता हूं, जब आप अपने शहर की घनी आबादी में होते हो, जब आप जमीन पे होते हो, तब आपका सिटी कैसा दिखता है, वो बिल्कुल अलग दिखता है उस नज़ारे से जैसा आपका शहर 10,000 फीट की ऊंचाई से दिखता है। समझ में आया? चलो आगे बढ़ते हैं कि here is a poet's description of just such a view of the city. Poet ने भाई उड़न खटोला बुक किया है, एरोप्लेन बुक किया है, आसमान में गया और उसने सिटी को देखा और उसके मन में जो क्वेश्चंस अपने शहर को देखकर आए उन क्वेश्चंस को इस Poem में बताया गया है। That come to his mind and some questions that come to his mind. उसके दिमाग में कुछ क्वेश्चंस आता है अपने शहर को देखकर इतनी ऊंचाई से। इन क्वेश्चंस के आंसर हम इस पर्टिकुलर Poem में देखेंगे। चलो, when the jet sprang into the sky it was clear why the city had developed the way it had. जब मेरा जेट, जब मेरा एरोप्लेन हवा में स्प्रैंग हुआ, टेक ऑफ हुआ आसमान में, जब मेरा एरोप्लेन आसमान में स्प्रैंग हुआ, टेक ऑफ हुआ, उड़ गया, तो क्या हुआ? It was clear why the city had developed the way it had. मुझे एक बात पता चली ऊपर जाने पर कि जो मेरा शहर है वो ऐसा क्यों डेवलप किया गया है, मेरा शहर जैसा बना है उसको वैसा क्यों बनाया गया है, ये मुझे ऊपर जब मैं एरोप्लेन से ऊपर गया आसमान में तब मुझे पता चला। Seeing it scaled 6 inches to the mile, मैंने देखा कि मेरा शहर जो कि जमीन पर जब मैं था तो मेरा शहर मीलों में फैला हुआ था, द माइल, लेकिन अब इतनी ऊंचाई पर आने के बाद मेरा शहर मुझे 6 इंच छोटा लग रहा है। आप जानते ही हो एरोप्लेन से कोई भी चीज आप नीचे देखोगे तो बहुत छोटी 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 चीजें दिखती है ना, तो बस वही यहाँ पर पोएट कह रहा है कि जब मैं आसमान में उड़ा एरोप्लेन से तो मैंने अपने शहर को देखा तो मैंने देखा कि मेरा शहर जो कि मीलों में फैला हुआ था वो अब केवल 6 इंच छोटा दिख रहा है मुझे। देयर सीम्ड एन इनवाइटेबिलिटी, मुझे एक और चीज दिखी, मुझे लगा कि हर चीजें अनिवार्य हैं, हर चीजें इंपॉर्टेंट है जो हमें ग्राउंड में, what on ground had looked haphazard, जो चीजें मुझे जमीन पर धरती पर रहने पर उल्टी फुल्टी सी दिखती थी, हैपहजार्ड सी दिखती थी, ऐसा लगता था कि शहर को बिल्कुल विदाउट प्लानिंग, अनप्लान्ड तरीके से डेवलप कर दिया गया है, बेढंग तरीके से डेवलप कर दिया गया है, विदाउट स्टाइल। लेकिन इन चीजों को भी देखकर इतनी ऊंचाई से मुझे समझ में आई कि ये चीजें भी इनवाइटेबल हैं, ये चीजें भी इंपॉर्टेंट हैं, जो चीजें जैसी बसी हैं वो अपनी जगह बहुत परफेक्ट हैं। वो मुझे कब पता चला? जब मैं आसमान में एरोप्लेन से उड़ रहा था। When the jet sprang into the sky. चलो आगे चलते हैं। When the jet reached 10,000 feet, और जब मेरा हवाई जहाज, जब मेरा जेट दस हजार फीट की ऊंचाई पर पहुंचा, इट वाज क्लियर, एक बात मुझे और समझ में आ गई कि why the country had cities where the rivers ran, कि मेरे देश में, चाहे किसी भी देश में शहर जो सिटीज हैं वो वहीं पर क्यों बसे हैं जहां पर नदियां बहती हैं। आप कोई भी सिटी देख लो, चाहे आप बनारस देख लो, गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, कानपुर देख लो, गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, इलाहाबाद देख लो, गंगा नदी, ठीक है, दिल्ली देख लो, यहाँ पर यमुना, गोमती, बहुत सारी नदियां हैं। तो जितने भी शहर हैं वो ऑलमोस्ट किसी ना किसी नदी के किनारे ही बसे हैं। ये बात मुझे पता चल गई इतनी ऊंचाई से। मुझे एक बात और पता चली कि why the valleys were populated, कि जो पहाड़ों के बीच में जो लेबल लैंड होता है, जो समतल जमीन होती है, जिसे हम घाटियां भी कहते हैं, वैलीज कहते हैं, वहां पर इतने लोग क्यों रहते हैं, ये मुझे ऊपर जाने पर पता चला। क्यों रहते हैं, इसके पीछे लॉजिक क्या है, द लॉजिक ऑफ Geography, इसके बनावट के पीछे, इन चीजों को ऐसे बनाने के पीछे क्या लॉजिक है। ये लॉजिक है कि जो लैंड है और वाटर है वो हमेशा से इंसान को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया है। मतलब ये कहावत है ना, जहां पर जमीन होती है और जहां पर पानी होता है वहां पर इंसान हमेशा खिंचा हुआ चला जाता है, ठीक है। ये बात क्लियरली डेलिनेटेड थी, ये बात उतनी ऊंचाई से मुझे स्पष्ट दिखाई दे रही थी, क्लियरली दिखाई दे रही थी। समझ में आया? डेलिनेटेड का मतलब होता है सोन, ठीक है, क्लियरली सोन मतलब मुझे स्पष्ट दिखाई दे रहा था। कब दिखाई दे रहा था? जब मेरा जेट, जब मेरा हवाई जहाज दस हजार फीट की ऊंचाई से उड़ रहा था। सो, इस पर्टिकुलर पैराग्राफ में हमें दो क्वेश्चंस के आंसर मिले हैं। पहला क्वेश्चन ये था कि जो भी शहर हैं, जो भी सिटीज हैं, वो नदियों के किनारे क्यों बसाई गई हैं, वो नदियों के किनारे ही क्यों सेटल हुई हैं। और दूसरा, जो वैलीज हैं वो इतनी पॉपुलेटेड क्यों होती हैं, जो घाटियां हैं, जो पहाड़ों के नीचे जो समतल जमीनें होती हैं, वहां पर इतने ज्यादा लोग क्यों रहते हैं। जैसे आप देहरादून देख लो, आप उत्तराखंड देख लो, वहां पर ज्यादातर लोग वैलीज पे ही रहते हैं, ठीक है। तो वहां पर वैलीज पर इतने ज्यादा लोग क्यों रहते हैं और शहरों को नदियों के किनारे क्यों बसाया गया है? इन दो क्वेश्चंस के पीछे केवल एक ही आंसर था, वो क्या था कि जहां पर भी इंसान ने जमीन देखा, जहां पर भी इंसान ने पानी देखा, वहां पर इंसान अट्रैक्ट हो गया, वहां पर इंसान जाके बस गया, सेटल हो गया। समझ गए? चलो आगे चलते हैं। When the jet rose six miles high, और अब जब मेरा एरोप्लेन और ऊंचा उड़ने लगा, जब मेरा एरोप्लेन छह मील की ऊंचाई से उड़ने लगा, इट वाज क्लियर, एक और बात पता चल गई मुझे, एक बात और साफ हो गई कि अर्थ वाज राउंड, कि धरती तो गोल है, and that it had more sea than land. और मुझे एक और बात पता चली कि इस धरती पे, इस अर्थ पे जितना ज्यादा जमीन है उससे कहीं ज्यादा समुद्र है, सी है। ये हमने Geography में भी पढ़ा है ना कि 75% हमारे अर्थ पे वाटर है एंड 25% हमारे अर्थ पे क्या है, लैंड है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। But it was difficult to understand. मुझे ये सारी चीजें तो पता चल गई कि मेरी धरती गोल है, धरती पे 75% वाटर है, 25% क्या है, लैंड है, लेकिन इतनी ऊंचाई से ये समझना बहुत ही मुश्किल था, बहुत ही डिफिकल्ट था कि जो इंसान है, that the man on the earth found causes to hate each other, कि इंसान जो धरती पे रहता है, जो इस अर्थ पे रहता है, वो एक दूसरे से आज नफरत क्यों करने लग गया है, क्यों ये इंसान शहरों के बीच में दीवारें खड़ी करता है, to build wall across cities. शहरों के बीच दीवार खड़ी करने का मतलब क्या है कि डिस्क्रिमिनेशन करना, discrimination on the basis of caste, colour, religion, sex. आज इंसान हिंदू मुस्लिम है तो वहां पर डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है, अगर इंसान काला है गोरा है तो उनके बीच में भेदभाव है, अगर इंसान फीमेल है मेल है तो उनके बीच में भी डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिल रहा है। आज इंसान बिल्ड कर दिया है, दीवारें खड़ी कर दिया है धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर, रंग रूप के आधार पर। इंसान, एक इंसान दूसरे इंसान से आज क्या होने लगा है, भेदभाव करने लगा है, एंड टू किल। और आज वही इंसान दूसरे इंसान को मार रहा है। ये बात मुझे इतनी ऊंचाई से समझ में नहीं आई कि इंसान एक दूसरे से घृणा, एक दूसरे से हेट क्यों करता है, इंसान शहरों के बीच में ये भेदभाव जैसी दीवारें खड़ा क्यों करता है, इंसान एक दूसरे को क्यों मारता है इतनी ऊंचाई से। From that height it was not clear why. इतनी ऊंचाई से मुझे ये बात नहीं पता चली कि इंसान क्यों ऐसा करता है, क्यों करता है ऐसा इंसान। So this was the poem written by Zulfikar Ghose. I hope you loved this poem. अगर poem अच्छी लगी हो यार तो लाइक करना, लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और कोई प्रॉफिट नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, इससे हमारा प्रॉफिट है। सो, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।